हेलो एवरीवन, वेलकम इस नेक्स वीडियो अफ वेटिक मैथेमेटिक आज हम दिसकस करेंगे मल्टिप्लिकेशन आप दी नंबर फ्रॉम 11 तू 19 अगर 11 से लेके 19 तक कोई भी नंबर, अगर कोई सी भी दो नंबर की आपने मल्टिप्लिकेशन करनी है तो कैसे उसको जल्दी से जल्दी आप मल्टिप्लाई करोगे अगर हमारे पास टू नंबर हैं 12 एं 13 तो टू नंबर हैं बिट्वीन 11 तो 19 तो इसको हम तू स्टेप्स में करेंगे सबसे पहले आपने क्या करना है यह जो यूनिट नंबर है दोनों नंबर के यह जो यूनिट नंबर है इन दोनों को सबसे पहले आपने मल्टिप्लाई करना है तो यह हमारे पास क्या आजाएगा 6 तो फर्स्ट स्टेप में तो आपने सिर्फ क्या करना है इनके ये जो दो unit numbers है उनको multiply करना है और second step में आप क्या करोगे ये जो number है 12 तो या तो आप 12 में 3 add कर दो तो हमारे पास answer आजाएगा 15 या आप ये भी कर सकते हो कि 13 में आप ये वाला 2 number add कर दो तो answer हमारे पास आजाएगा 15 तो total हमारे पास answer जो आएगा that will be 156 देखो मैं repeat कर रहा हूँ हमने 2 steps में किया सबसे पहले हमने दोनों के unit digit multiply किये 3 into 2 that is 6 उसके बाद हमने क्या किया 12 में add क्या तर दिया 3 तो वो हमारे पास आगया 15 so answer is 156 now next example तो next जैसे हमने 11 को multiply करना है किसके साथ 4 के साथ तो सबसे पहले 1st step में हम क्या करेंगे इन दोनों के unit digit multiply करेंगे 4 into 1 that is 4 अब second step में क्या करना है 11 में आप क्या add करोगे 4 या फिर आप ये भी कर सकते हो कि 14 में आप क्या add कर दो 1 तो 11 में 4 add कर दो या फिर आप 14 में 1 add कर दो तो अंसर हमारे पास आजएगा 1 5 तो टोटल अंसर जो हमारे पास आजएगा 1st step में हमारे पास अंसर आया 4 और second में हमारे पास जो अंसर आया that is 15 तो अंसर इस 1 15 4 अगर हमने 11 को multiply करना है 19 के साथ तो 1st step में इन दोनों को multiply करेंगे that is 9 next step में 19 में क्या add करेंगे 1 19 में क्या add किया 1 ये वाला 1 तो हमारे पास जो अंसर आएगा that is 20 so total answer will be 209 means 209 now next next हमारे पास है 12 को हमने multiply करना है किस के साथ 14 के साथ तो सबसे पहले दोनों के unit digit multiply करेंगे 2 into 4 that is a second step में 12 में या तो आप 12 में 4 add कर दो या फिर हम क्या करेंगे 14 में 2 add करेंगे so ये हमारे पास आएगा 16 so answer will be 168 so thank you so much so अगर आपको वीडियो अच्छी लगे then like the video as well as share the video also subscribe my channel thank you so much